Hi everyone, first of all good morning to all of you. So welcome back to my YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Biosphere Reserves in India के बारे में। सो काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो रहेगा, जहां से बताना चाहूँगा आपको Biosphere Reserves in India की बात करें तो जहां पे डेफिनेटली जो है एग्जाम में आपको कहीं ना कोई क्वेश्चन जो है देखने को मिलते हैं, तो इसी वजह से आज का जो हमारा टॉपिक रहेगा, तो इस वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। अगर आप फर्स्ट टाइम इस यूट्यूब चैनल पे विजिट कर रहे हो तो लाइक कीजिए इस वीडियो को और सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को। So let's get started. Biosphere reserve के बारे में जानने से पहले हम बात करेंगे कि Biosphere Reserve होता क्या है, ठीक है। तो Biosphere Reserve क्या है, is an ecosystem है जहाँ पे plants and animals are, uh, of unusual scientific and natural interest, ठीक है। जो कि ये अगर बात करें तो Biosphere Reserve एक ऐसा आपको पर्टिकुलर एरिया देखने को मिलेगा जहाँ पे प्रोटेक्ट किए जाता है और कंजर्व किए जाते हैं लाइफ फॉर्म्स को, जैसे आपकी प्लांट्स हो गए, एनिमल्स हो गए, ठीक है। तो ये जो लेवल है ये किसके द्वारा दिया गया है, यूनेस्को के द्वारा, United Nation Educational Scientific and Cultural Organization, ये आपकी यूनेस्को की फुल फॉर्म है। तो Biosphere Reserve क्या है, एक पर्टिकुलर एरिया है जहाँ पे प्रोटेक्ट किया जाता है और मीन इसका क्या होता है, कंजर्व करना किसको, लाइफ फॉर्म्स को, जैसे प्लांट्स और एनिमल्स को। तो नेक्स्ट बात करते हैं। उसके बाद अगर बात करें Biosphere Reserve की, तो Biosphere Reserve ऐसा एरिया होता है, टेरेस्ट्रियल हो गया या कोस्टल हो गया या मैरीन इकोसिस्टम हो गया, ठीक है। तो इ-, इस तरीके से हम इकोसिस्टम वाले टॉपिक में आगे जो एमसीक्यूज करेंगे उसमें हम डिस्कस करेंगे। Biosphere Reserve जो है नेटवर्क, इसको लॉन्च किया गया था 1971 के अंदर, किसके द्वारा, यूनेस्को के द्वारा। और two year later, two year later of initiation of map man and biosphere reserve programme, ठीक है, मैन एंड बायोस्फीयर प्रोग्राम। उसके बाद बात करें तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अभी तक की बात करें तो अभी तक eighteenth biosphere reserve in the country में इसको इस्टेब्लिश कर चुकी है। कैटेगरीज जो है जनरली रिलेटिंग किसके है, I U C N category, B protected area. अगर बात करें जहां पे I U C N, I U C N की फुल फॉर्म अगर बात करें तो इसका मीनिंग है International Union for Conservation of Nature and Natural Resources. ये एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जो कि डेडिकेटेड है किसकी, प्रिजर्वेशन ऑफ नेचर और नेचुरल रिसोर्सेज को, ठीक है, रिसोर्सेज के लिए, ठीक है। उसके बाद जो फर्स्ट Biosphere Reserve था वर्ल्ड का, उसको इस्टेब्लिश किया गया 1979 के अंदर। और according to UNESCO as of July 2021 there are 714 biosphere reserves across one ninety, uh, 129 countries. तो 714 बायोस्फीयर रिजर्व्स हैं आपको देखने को मिलेंगे एक सौ उनतीस कंट्रीज में in the world, which also include 21 transboundary sites. तो ये देख सकते हैं सारा का सारा इंपॉर्टेंट आपके लिए। 1979 के अंदर इसको स्टैब्लिश किया गया था, फर्स्ट जो Biosphere Reserve था वर्ल्ड का उसको स्टैब्लिश किया गया 1979 के अंदर। अगर आपको क्वेश्चन पूछा जाता है कि ना-, Biosphere Reserve नेटवर्क को कब लॉन्च किया गया, ये 1971 के अंदर लॉन्च किया गया यूनेस्को के, अ, द्वारा, ठीक है।
उसके बाद बात करें यहाँ पे उड़ीसा गवर्नमेंट ने प्रपोज किया है स्टेटस के लिए, किसको स्टेटस दिया जाए? Biosphere रिजर्व का महेंद्रगिरी हिल को, महेंद्रगिरी हिल कम्प्लेक्स को इसका स्टेटस दिया जाए। अगर ये एडेड होता है, अगर इसमें ऐड किया जाता है तो ये उड़ीसा का सेकंड Biosphere Reserve होगा आफ्टर सिमलीपाल Biosphere Reserve. ठीक है, तो बस सिमलीपाल Biosphere Reserve के बारे में आपको जानकारी होगी, ये उड़ीसा के अंदर है। अगर इसको ऐड किया जाता है महेंद्रगिरी हिल कम्प्लेक्स को तो उड़ीसा सिमलीपाल के बाद दूसरे नंबर पे आपको देखने को मिलेगा महेंद्रगिरी हिल कम्प्लेक्स। नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पे, उसके बाद distribution of biosphere reserve across the world are as follow. तो देख सकते हैं इस तरीके से डिस्ट्रीब्यूशन इसकी की गई है। 85 साइट्स आपको 31 कंट्रीज में देखने को मिलेगी जी, कितनी अफ्रीका की कंट्री है 31। उसके बाद 33 साइट्स आपको देखने को मिलेगी 12 कंट्रीज ये अरब स्टेट्स के अंदर आपको देखने को मिलेगी। 157 साइट्स आपको 24 कंट्रीज में देखने को मिलेगी जिसमें एशिया एंड पैसिफिक हो गया। और 302 साइट्स आपको 38 कंट्रीज के अंदर देखने को मिलेगी जिसमें Europe, Europe and North America हो गया। 130 साइट्स आपको देखने को मिलेंगी 21 कंट्रीज में जिसमें आपकी Latin America and the Caribbean. तो ये साइट्स हैं, ये आप देख सकते हैं डिस्ट्रीब्यूशन किया गया है Biosphere Reserve को अक्रॉस the world. Next बात करेंगे यहाँ पे, उसके बाद फंक्शंस क्या है Biosphere Reserve के, फंक्शन क्या है? ईच जो Biosphere Reserve है इसको सपोज किया जाए to fill the three harmonising functions. सबसे पहले है कंजर्वेशन फंक्शन। कंजर्व का मीनिंग क्या होता है? प्रोटेक्ट करना, बचाना, ठीक है। कंजर्व करना, जेनेटिक रिसोर्सेज को कंजर्व करना, स्पीसीज को कंजर्व करना, इकोसिस्टम को, लैंडस्केप को। पहला इसका ये फंक्शन है, ठीक है फ्रेंड्स। डेवलपमेंट फंक्शन की बात करें तो sustainable human and economic development को क्या करना, बढ़ाना, उसको प्रमोट करना। और लॉजिस्टिक सपोर्ट्स फंक्शन की बात करें तो इसमें क्या है आपका, इसमें सपोर्ट प्रोवाइड करना रिसर्च और एनालिसिस के लिए, इशू आप किस तरीके से इन इश्यूज को जहाँ इसको कंजर्व किया जा सकता है और सस्टेनेबल डेवलपमेंट के लिए, ठीक है। तो तीन इंपॉर्टेंट फंक्शंस आपको यहाँ पे देख सकते हैं आपके Biosphere Reserve in India के बारे में। फंक्शंस क्या है Biosphere Reserve के, ये तीन फंक्शन आप देख सकते हैं, काफी इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। नेक्स्ट बात करते हैं, उसके बाद तीन जोन आपको देखने को मिलेंगे Biosphere Reserve के। इन तीन जोनों को, तीन जोन को, तीन जोन के बारे में हम डिस्कशन करेंगे। पहला है कोर जोन, फिर है बफर जोन, फिर है आपका ट्रांजिशन जोन, ठीक है। कोर जोन में क्या आ गया आपका, इंटायरली इसमें सिक्योर्ड और प्रोटेक्टेड इकोसिस्टम आ गया, जो कि कंट्रीब्यूट करता है प्रिजर्व करना किसको, लैंडस्केप को, preservation of landscape, ecosystem, species and genetic variations. Secondly बात करें तो बफर जोन में आपको देखने को मिलेगा ये आपका एडजॉइंस होता है कोर जोन एरिया से, ठीक है। ये, ये एक यूटिलाइज होता है फॉर एक्टिविटीज कंपैटिबल, जिसमें साउंड इकोलॉजिकल प्रैक्टिसेस होगी that can fortify scientific research, जिसमें मॉनिटरिंग होगी, ट्रेनिंग होगी और एजुकेशन होगी। ये आपका आ गया बफर जोन। थर्ड बात करेंगे ट्रांजिशन जोन। ट्रांजिशन जोन में ऐसा पार्ट होता है रिजर्व का जहां पे ग्रेटेस्ट एक्टिविटी जो है उसको परमिटेड किया जाता है, उसमें आप एक्टिविटीज जो है कर सकते हैं ताकि प्रमोट किए जा सके इकोनॉमिक और human development that is sustainable. तो तीन जोन आपको देखने को मिलेंगे, कोर जोन, बफर जोन और ट्रांजिशन जोन।
देन बात करेंगे जहाँ पे आप आप Biosphere Reserve की बात करें तो ये लिस्ट ऑफ Biosphere Reserve है इंडिया की। आप बात करें तो Biosphere Reserve जो है इसको अनाउंस किया गया है, are announce by the state और सेंट्रल गवर्नमेंट बाय नोटिफिकेशन, और गवर्नमेंट जो करती है नॉमिनेट करती है under them UNESCO man and biosphere programme के अंदर, ठीक है। After its establishment as a biosphere reserve, इसमें अब अगर बात करें तो करंट में इंडिया के अंदर आपको 18 Biosphere Reserve देखने को मिलेंगे। सबसे पहले 1979, अ, 1971 के अंदर इसको स्टैब्लिश किया। तो सबसे पहले बात करें तो इंडिया के अंदर सबसे पहला जो Biosphere Reserve है वो है 1986 के अंदर इसको स्टैब्लिश किया गया। ये आपका ईयर ऑफ नोटिफिकेशन जो था 1986 है। ये आपका नीलगिरी है। नीलगिरी को आपको याद क्या रखना है, नीलगिरी क्या है, पार्ट है, अ, वायनाड का, नागरहोल का और Bandipur and Mudumalai, Nilavoor, Silent Valley and, Siruvani hills. ये आपको कहाँ पे देखने को मिलेगी, तमिलनाडु, केरला और कर्नाटका के अंदर। तो ये आपको याद रखना है कि नीलगिरी आपको क्वेश्चन पूछा जाता है, ईयर के ऊपर आपको क्या पता क्वेश्चन ना पूछा जाए, मगर लोकेशन के ऊपर आपको क्वेश्चन पूछा जाता है कि कौन सी स्टेट के अंदर आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो सेकंड बात करेंगे नंदा देवी। नंदा देवी आपको 1988 के अंदर देखने को मिला, इसका जो ईयर ऑफ नोटिफिकेशन था। उसके बाद ये किसका पार्ट है, चमोली का पार्ट है, पिथौरागढ़ और बागेश्वर। ये आपको सारे के सारे डिस्ट्रिक्ट कहाँ पे देखने को मिलेंगे, उत्तराखंड के अंदर देखने को मिलेंगे। उसके बाद नोकरेक, ये आपका 1988 के इसका अंदर इसको स्टैब्लिश किया गया। ये पार्ट है गारो हिल्स के, और गारो हिल्स कहाँ पे है, मेघालय के अंदर। ग्रेट निकोबार की बात करें तो 1989 में इसको ईयर ऑफ नोटिफिकेशन जो था 1989 था। ये आपका सदर्न मोस्ट आइलैंड जो है, अ, अंडमान एंड निकोबार, ठीक है। उसके बाद गल्फ ऑफ मन्नार 1989 के अंदर भी सेम डेट में इसको किया गया। और जो इंडियन पार्ट जो है गल्फ ऑफ मन्नार बिटवीन किसमें, इंडिया और श्रीलंका के बीच में, ये कहाँ पे है, आपको तमिलनाडु के अंदर देखने को, लास्ट में आपको तमिलनाडु ही देखने को मिलेगा। नीचे मानस 1989 के अंदर ये पार्ट है किसका, कोकरजर। उसके बाद, अ, बोनगाई, गो, अ, बरपेटा, नलबेरी, ठीक है, अ, कमरूप एंड the Darrang district, ये आपको कहाँ पे देखने को मिलेंगे, असम के अंदर देखने को मिलेंगे। उसके बाद सुंदरबन, ये आपको 1989 के अंदर देखने को, ये पार्ट है किसका, डेल्टा का, आप Ganga and Brahmaputra river system, ये आपको वेस्ट बंगाल के अंदर देखने को मिलेगा। और सिमलीपाल की बात करें तो उड़ीसा के अंदर आपको देखने को मिलेगा, ये किसका पार्ट है, मयूरभंज डिस्ट्रिक्ट का, ठीक है, मयूरभंज डिस्ट्रिक्ट का ये पार्ट है, पार्ट है मयूरभंज डिस्ट्रिक्ट। तो ये आपके 8 हो गए। नेक्स्ट बात करेंगे जहाँ पे, उसके बाद नेक्स्ट बात करें तो जहाँ पे 9 नंबर पे आप देख सकते हैं, जहाँ पे डिब्रू सैखोवा, डिब्रू सैखोवा जो है 1997 के अंदर इसको किया गया। ये पार्ट है किसके, डिब्रूगढ़ और तिनसुकिया डिस्ट्रिक्ट असम की। उसके बाद दिमांग दिहांग, ये आपका 1998 के अंदर इसको किया गया। ये सियांग और दिबांग वैली के पार्ट हैं कहाँ पे, अरुणाचल प्रदेश के। पचमढ़ी 1999, ये आपके हैं, अ, बैतूल। उसके बाद होशंगाबाद और छिंदवाड़ा, ये आपके डिस्ट्रिक्ट कौन से हैं, मध्य प्रदेश के अंदर। कांचनजंगा, अ, सॉरी, अ, कांचनजंगा जो है आपके 2000 के अंदर किए गए। ये पार्ट्स हैं किसके, हिल्स के, कहाँ पे आपको कांचनजंगा हिल्स के ये आपको कहाँ पे देखने को मिलेंगे, ये आपको मिलेंगे सिक्किम के अंदर।
उसके बाद अगस्त मलाई 2001 में नेयर पेपरा, उसके बाद Shendurney wildlife sanctuaries and their adjoining areas, ये आपको केरला के अंदर देखने को मिलेंगे। उसके बाद अचानकमार अमरकंटक, ये आपको 2005 के अंदर इसको ईयर ऑफ नोटिफिकेशन जो था 2005 के अंदर दिया गया था। और covers parts Anuppur Dindori district of Madhya Pradesh and parts of Bilaspur district of Chhattisgarh state, ठीक है। उसके बाद कच्छ, ये आपको 2008 के अंदर, ये आपको गुजरात स्टेट के अंदर आपको देखने को मिलेगा। कोल्ड डेजर्ट 2009 ये आपको देखने को मिलेगा हिमाचल प्रदेश के अंदर, ठीक है, ये आप देख सकते हैं सारा का सारा यहाँ पे। उसके बाद शीशा चलाम हिल्स, ठीक है, शीशा चलाम, शीशा चलाम हिल्स आपको 2010 के अंदर देखने को मिलेगी, ये आपके आंध्र प्रदेश के अंदर आ गई जिसमें। और पन्ना जो है 2011 के अंदर ये पार्ट है पन्ना और छतरपुर डिस्ट्रिक्ट इन मध्य प्रदेश। तो सबसे इंपॉर्टेंट जो आपके लिए क्या रहेगा, आपको सबसे इंपॉर्टेंट आपके लिए ये रहे, ये रहेगा कि लास्ट वाला एटीन्थ Biosphere Reserve कौन सा इंडिया है, तो पन्ना आएगा, ठीक है। अगर आपको फर्स्ट के ऊपर क्वेश्चन आता तो नीलगिरी, ठीक है। इस तरीके से आपको ये क्वेश्चंस कवर करने हैं, तो सारे के सारे इंपॉर्टेंट है आपके लिए। नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पे अब यूनेस्को प्रोटेक्टेड Biosphere Reserve की बात करते हैं। ये इंटरनेशनल स्टेटस जो दिया गया है, ठीक है, रिसेंटली जो पन्ना Biosphere Reserve है was also given the international status, UNESCO के द्वारा इसको दिया गया प्रोटेक्टेड Biosphere Reserve. और स्टेटस जो दिया गया इसको 2020 के अंदर दिया गया। और prior to that the Kanchenjunga Biosphere Reserve from India was also included, इसमें किया गया 2018 में। इसके साथ एडिशन के बाद, इन एडिशन के बाद बात करें तो दो Biosphere Reserve जो है जिसमें twelfth of the eighteenth Biosphere Reserve in the country have become part of the world network of Biosphere Reserve, ठीक है, world network of Biosphere Reserve का ये पार्ट बन चुके हैं। विच इज किसके ऊपर बेस्ड है, ये UNESCO man and biosphere programme list. और UNESCO protected Biosphere Reserve list in India are given below. अब मैं लिस्ट के बारे में बताना चाहूँगा जहाँ पे ये आप देख सकते हैं, यहाँ पे यूनेस्को के प्रोटेक्टेड Biosphere Reserve, ठीक है, ये आपके देख सकते हैं यहाँ पे ये, अ, नीलगिरी Biosphere Reserve तमिलनाडु के अंदर देखने को, फिर gulf of Mannar Biosphere Reserve Tamil Nadu के अंदर है, ठीक है। सुंदरबन जैसे सुंदरबन डेल्टा जो बनता है दो रिवर्स के बीच, गंगा एंड ब्रह्मपुत्रा वेस्ट बंगाल के अंदर। नंदा देवी Biosphere Reserve उत्तराखंड के अंदर है। पचमढ़ी आपको देखने को मिलेगा मध्य प्रदेश के अंदर। नोकरेक Biosphere Reserve मेघालय के अंदर। सिमलीपाल Biosphere Reserve आपको उड़ीसा के अंदर। उसे, उसके बाद बात करें यहाँ पे अचानकमार अमरकंटक Biosphere Reserve छत्तीसगढ़ के अंदर। ग्रेट निकोबार बायोस्फीयर आपको ग्रेट निकोबार के अंदर देखने को मिलेगा। अगस्त मलाई, अगस्त्य मला, अ, जहाँ पे Biosphere Reserve आपको केरला और तमिलनाडु के अंदर देखने को मिलेगा। उसके बाद कांचनजंगा Biosphere Reserve पार्ट जो है किसके north and west Sikkim districts के, और पन्ना Biosphere Reserve आपको देखने को मिलेगी मध्य प्रदेश के अंदर, ठीक है। तो यूनेस्को के प्रोटेक्टेड Biosphere Reserve ये सारे के सारे आपके लिए इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। तो फ्रेंड्स ये था आज का हमारा वीडियो, अ, यूनेस्को, अ, की अगर बात करें प्रोटेक्टेड Biosphere Reserve के बारे में, फिर Biosphere Reserve in India के बारे में, सारे के सारे जितने भी पॉइंट्स हमने किया एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जहां पे डेफिनेटली एग्जाम्स में आपको क्वेश्चन जो है पूछे जाएंगे। तो ये था आज का हमारा वीडियो। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को। Thank you friends, good bye and take care.